हैं ना, घर में नहीं है दाने और अम्मा चली भुनाने, कुछ वैसा ही हाल है। स्वीडन के कुरान मामले में अब कूद पड़ा है Pakistan भी। और जहां एक तरफ स्वीडन में Pakistan कूद रहा है तो वहीं दूसरी तरफ फिच और मूडीज ने Pakistan में ला दी है नई तबाही। जानेंगे कैसे चार दिन की चांदनी फिर काली अंधेरी रात बदल गई है Pakistan के लिए। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। घर में खाने के लिए लाले पड़े हैं, लेकिन साहब को उछलने में बड़ा मजा आ रहा है। दूसरे की शादी में बना बैठा है दीवाना। वैसा ही कुछ गलती कर रहा है Pakistan जो France मामले में करा था। France में पिछली बार जब विरोध प्रदर्शन होने लगे थे, जो कार्टून पत्रिका थी चार्ली हेब्दो, उसके लिए, और वहां पर बड़बोला होकर Pakistan ने अपने देश में मैक्रोन के खिलाफ खूब प्रदर्शन करवाया, मैक्रोन की तस्वीर को जूते पड़वाए और यहां तक कहा जाने लगा कि France के राजदूत को निकालकर हम बाहर कर देंगे। Pakistan ने उस समय जोश में बहुत सारी चीजें की और इसका बदला भी France ने लिया। France ने बड़ा तगड़ा वाला बदला लिया। हालांकि ये भूखे नंगे France को ये चेतावनी दे रहे थे कि हम France के प्रोडक्ट नहीं खरीदेंगे, जबकि इनकी अपनी आर्थिक अवस्था ऐसी है नहीं कि France के प्रोडक्ट को खरीद सके, पर फिर भी France ने बदला लिया अच्छा खासा वाला। अभी हाल फिलहाल में ताजा ताजा चोट दी, जिसकी वजह से France पहुंच गया शहबाज शरीफ भीख मांगने के लिए। और France पहुंचकर भी इसने मुंह खोला तो क्या खोला। वैसे आपको बता दें, France ने Pakistan से बदला कैसे लिया। एक एयर शो हो रहा था France के अंदर और इस एयर शो में भारत पहुंचा था, भारतीय जेट पहुंचे हुए थे। Pakistan चाहता था कि उसके जे एफ सेवेंटीन को भी जगह मिले, जिसे France ने सीधे मना कर दिया और कहा नहीं जी, तुम्हारी एंट्री इस शो में नहीं होगी। जिसके बाद शहबाज शरीफ दौड़े दौड़े बिना बुलाए France पहुंच गया था। France ने कोई न्योता नहीं दिया था और वहां भी जाकर इसने मुंह खोला तो यही कह दिया कि भैया आप लोग ना यूक्रेन युद्ध में खर्चा कर रहे हो, लेकिन हमें पैसे नहीं दे रहे हो। आपके पास युद्ध में खर्च करने के लिए पैसे हैं, लेकिन भीख में देने के लिए नहीं है। ये देखकर तो सड़क के भिखारी भी शर्मा जाएंगे कि भीख मांगने का ये कौन सा तरीका है। खैर, शहबाज शरीफ ने ये काम France के आगे भी किया, लेकिन कोई फायदा नहीं मिला। France ने कोई रिप्लाई नहीं दिया और न ही कोई धन दिया। अब ऐसा ही कुछ हो रहा है। वापस आकर Pakistan अब स्वीडन मामले में कूद रहा है। स्वीडन में खुलेआम एक शख्स ने ईद के मौके पर कुरान जला दिया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। कुरान के अपमान को लेकर कई देशों ने आपत्ति भी दर्ज की। वहीं तुर्की तो चार कदम आगे बढ़ गया और तुर्की ने कहा कि देखो, हम तुम्हारी एंट्री नाटो में होने नहीं देंगे। नाटो ने कहा कि देखो, हम आपत्ति दर्ज कर सकते हैं, गलत हुआ, लेकिन कुरान जलाना गैर कानूनी नहीं था। अब इन सब के बीच में Pakistan में मीटिंग होती है और प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ कह रहा है, जितने भी राजनीतिक दल हैं सब उतरो, विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लो। शुक्रवार को 7 जुलाई को देशव्यापी विरोध प्रदर्शन किया जाएगा और सरकार 6 जुलाई को संसद का संयुक्त सत्र बुलाएगी। उसके बाद हम प्रस्ताव पारित करेंगे। पवित्र कुरान का अपमान ये हम सहेंगे नहीं। और Pakistan के प्रधानमंत्री ने पार्टी को कहा कि पवित्र कुरान दिवस में भाग लेने और देशव्यापी रैलियां आयोजित करें। उन्होंने कहा कि कुरान की पवित्रता मुसलमानों को एकजुट करती है। प्रधानमंत्री के अनुसार दुनिया में कुछ लोग इस्लाम के खिलाफ आग भड़काने की एक भयावह योजना बना रहे हैं। इस्लामोफोबिया से प्रेरित ताकतों को दबाना चाहिए। वैसे आपको बता दें, वैसे तो निंदा Pakistan, तुर्की, सऊदी अरब, मोरक्को, इराक, ईरान सहित कई देशों ने की, लेकिन अभी समस्या ये है कि Pakistan इतना ज़्यादा क्यों आगे बढ़कर प्रदर्शन कर रहा है? क्या उसे सिर्फ धर्म की चिंता है? तो आपको बता दें, Pakistan की इस वक्त स्थिति ऐसी है कि अपनी जनता का ध्यान कहीं और लगाना चाहता है। विरोध प्रदर्शन करना एक अलग बात है, निंदा करना एक अलग बात है। अपने ही देश में इतने बड़े लेवल पर प्रदर्शन कराने की बात कर रहा है Pakistan. अब जरा सोचिए कि अपनी जनता का ध्यान किधर ले जाना चाहता है। स्थिति ऐसी है कि Pakistan को सबसे पहले अपनी अर्थव्यवस्था की तरफ ध्यान देना चाहिए कि कैसे हम अपनी अर्थव्यवस्था को सुधार सकें। अभी हाल में क्या हुआ, आईएमएफ से भीख मांगकर जो चार दिनों की चांदनी आई थी वो चांदनी जाती हुई दिख रही है। पिछले हफ्ते आईएमएफ ने Pakistan को तीन अरब डॉलर का कर्जा देने का ऐलान किया, जिसके बाद Pakistan चार दिन की चांदनी वाले फेज में आ गया है। पाकिस्तानी शेयर बाजार में उछाल आ गया तो पाकिस्तानी रुपया भी अचानक डॉलर के मुकाबले अच्छा करने लगा और प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ इतना खुश हो गया कि उसने यहाँ तक कह दिया कि खुदा करे ये आखिरी आईएमएफ लोन हो। लेकिन यहाँ पर रंग में भंग डाल दिया अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसियां फिच और मूडीज ने। इन्होंने कहा कि Pakistan में ये चार दिनों की चांदनी है और फिर अंधेरी रात हो जाएगी। फिच रेटिंग और मूडी मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने सोमवार को Pakistan को गंभीर खतरों की चेतावनी दी और कहा कि देखो, तीन अरब डॉलर पर खुश मत हो क्योंकि तुम्हारे लिए मुसीबत बैठी हुई है। एक तो अगले नौ महीनों में अलग-अलग किस्तों में तीन अरब डॉलर का लोन मिलेगा। फिलहाल के लिए तुम्हें ऐसा जरूर लग रहा है कि तुम्हारी जान बच गई है, लेकिन जरा मुझे बताओ, ये पैसे तुमने कर्जे में लिया, ठीक, उसके बाद तुम्हारे पास विदेशी मुद्रा भंडार तो बचा हुआ है नहीं। आईएमएफ ने उसे भी खोलने के लिए कह दिया है कि तुम खरीदारी करो। अब आईएमएफ से तुमने कर्जा तो ले लिया, लेकिन अपना विदेशी मुद्रा भंडार कैसे बढ़ाओगे? अब इसके लिए तुम्हारे पास एक ही उपाय है, और वो उपाय है कि सऊदी अरब, यूएई, चीन से कर्जा ले लो, तभी तुम्हारा विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ेगा। और अगर तुमने इससे कर्जा ले लिया और इन देशों ने अगर पैसा दे दिया तो फिर इन पैसे को लौटाना भी तो होगा, वो तुम कहाँ से लौटाओगे? फिच और मूडीज दोनों एजेंसियों ने चेतावनी दी है कि Pakistan तीन अरब डॉलर से बच जाएगा, ऐसी संभावना नहीं दिख रही है। Pakistan को बहुत बड़ा कर्जा, बहुत बड़ा आर्थिक मदद चाहिए। Pakistan इस कर्जे से न तो अपनी अर्थव्यवस्था को पटरी पर ला सकता है और न ही अपने आप को बचा सकता है। फिच और मूडीज की चेतावनी ने शहबाज सरकार की खुशियों पर पानी फेर दिया है। फिच मूडीज ने Pakistan को उसकी स्थिति याद दिलाते हुए भविष्य का आईना भी दिखा दिया है। इनका कहना है कि 2023-24 में Pakistan को 25 अरब डॉलर का विदेशी कर्जा लौटाना है। Pakistan ये कर्जा कैसे लौटाएगा? Pakistan को कर्जा लौटाने के लिए अपने खर्च में कटौती करनी पड़ेगी और टैक्स में वृद्धि करनी पड़ेगी, तभी कुछ हालात सुधरेंगे, या फिर सऊदी अरब, यूएई, चीन कर्जा दे दे तब। अब आपको बता दें, इन तीनों देशों ने पहले से ही हाथ कसने शुरू कर दिए हैं और Pakistan अब डर भी गया है। पहले बार बार उठकर चला जाता था यूएई सऊदी के पास, लेकिन अब इन्होंने भी कह दिया है कि ऐसे नहीं चलेगा। वैसे आपको बता दें, मूडीज के एक एक्सपर्ट का कहना है कि Pakistan आईएमएफ का लोन ले भी नहीं पाएगा, क्योंकि वो आईएमएफ की शर्तों को पूरा नहीं कर पाएगा, इसलिए पूरा मिलना मुश्किल है। चुनावी लाभ भले मिल जाए कि चुनाव के समय Pakistan दिखा दे कि हमें फायदा मिल गया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि Pakistan के पास इस वक्त जितना विदेशी मुद्रा भंडार है उसका सात गुना ज़्यादा यानी 25 अरब डॉलर का कर्जा चुकाना है, और इतना बड़ा कर्जा चुकाना असंभव है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या इस देश का पतन निश्चित है? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।